मैं आपके साथ हूं मीतर सत्वारा मैं आपके लिए लेकर आए हूँ कि एक मीट के अंदर हम पासपोस साइस फोटो कैसे क्रियेट करेंगे चलिए देखते हैं मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर एक लिंक दी हुई है करके वहां पर जाके आप क्लिक कीज़ें जैसे भी आप क्लिक करते हो आपको यह वाली स्क्रिंट शो होगी यहां पर लिखा हुए मेक अर्जन पासपोस साइस फोटो एट बाइट वान मिनिट यू कन क्रियेट यहां पर डाउनलोड का बटन शो हो रहा है अब जैसे भी यूकौह नंडर साइस फोटो करेंगे यहां यहां हमें ले लिएर के अंदर में दीकथ करेंगे बहुत सारे लिए इसमें जाके हम किसी भी लेयर में शब स्विक दर वही रखा हुआ है उसमें से जाकर हम किसी भी लेयर पे हमें जाके double click करनी है, यहां पर मैंने double click कर दी, जैसे भी मैं double click करता हूं, हमें ये वाली screen open होगी, अभी हमें हमारा photo इसके अंदर set करना है, ठेक है, अभी मेरा photo open करूंगा, मुझे जो फोटो क्रेट करना है मैं यहां से ओपन करूंगा फाइल में गया फाइल में जाके मैंने ओपन की ओपन करने के बाद चलिए मैं यह वाला फोटो फोटोशीट मैं रेडी करता हूँ मैंने यहां पर जाके मैंने ओपन किया ओपन करने के बाद यह वाला फोटो ओपन हो चुका है अभी हम बेक्ग्राउंड के अंदर जाएंगे यहाँ लेयर पैनल के अंदर यहाँ पर हमें लौक दीख राएं जैसे भी आप यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो यह वाली नू लेयर वाली स्क्रीन ओपन होगी हमें य करने के बाद हमें यहे वाले लेयर में आना है वापस और यहाँ पे आके हमें पेसiti करना है उसका soft, votes करकर दिया,ख और फोटो आ गई हमारी अभी हमें हमें इए फोटो को जो बॉक्स था वो बॉक्स के अंदर हमें रखना है तो हम उसके लिए लेयर में जाएंगे, लेयर में जाके हम create clipping mask करेंगे, उसका shortcut is alter control G, हमने यह किया, जैसे भी हम करते हैं, यह वाला जो photo था हमें mask में आ गया, जो हमने photo के अंदर हमें जहां पर रखना था, उसके अंदर हमने set कर दिया, अभी हमें उसको छोटा और बड़ा करना होगा, उसके के लिए हम shift और alter दोनों की हम press करेंगे, उसके बाद जो हमें anchor दिख रहा है, उसको हम यहां से ऐसे पकड़ के हम छोटा बड़ा करेंगे, देखो हम जैसे भी छोटा बड़ा करते हैं, हमें छोट बड़ा हो रही है पूरी image, अभी हमें उसको छोटा करके, उसको ऐसे move करते ठीक है, यह वाली screen हमारी ready हो गए, अभी हम control save करेंगे, ठीक है, ok कर दिया हमें उसके बाद, जैसे भी हम save करते हैं, यहां पर file हमारी 100% save हो चुकी है, अब हम man file में जाएंगे, जैसे भी हम जाते हैं, वहां पर हमारी पूरी पासपर साइस photo ready हो चुकी है, यहां पर आप द देख सकते हो, देखिए, अभी हमें यह file को print निकालने के लिए हम file में जाएंगे, file में जाके हमें उसको save करनी रहेगी, मैंने उसको save as किया, save as करके हम उसको jpg create करेंगे, कहा गई jpg, यह रही jpg, हमने उसको jpg file save हो, मैं की हुई है, मैं दूसरे नाम से save करता हूँ, मिते सर्थ one करके मैंने उसको save की, ठीक है, हमें यहां पर quality trial person रखनी है, ok किया मैंने, अभी मैं window पर चला जाता हूँ मेरे, मिते सर्थ one करके मैंने जो file रखी हुई थी, यहां पर हम आप देख सकते हो, देखो हमारी file ready हो च जालने है, जैसे भी आप color of indical हो कि आपकी image आपकी passport size photo ready हो जाएगी, ठीक है, अभी mostly passport size photo के लिए, यहां पर पीछे background blue होता है, blue background या वैसे flat background वैसे होता है mostly, तो आप ऐसी photo कीचो के जैसे आपको ज्यादा editing ना करना पड़े, जैसे कि पीछे flat color हो या white color हो या blue color हो, ठीक है ऐसे और वीडियो देखने के लिए, प्लीज मेरी चैनल सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू फार वाचिंग